नमस्कार, NewsClick में आपका एक बार फिर से स्वागत है। हम पूरे सितंबर के महीने में 9/11 या फिर 11 सितंबर 2001 के 20 साल पूरे होने पर एक खास स्पेशल श्रृंखला कर रहे हैं अलग-अलग पहलुओं को देखने के लिए।
What?
आज हम बात करेंगे कि 9/11 की घटनाओं ने hindustan में आतंकवाद, आतंकवाद से जुड़ी हुई तमाम राजनीति, उसकी हैंडलिंग, उसके रिलेटेड कानून कैसे इफेक्ट हुआ, कैसे उसका इम्पैक्ट पड़ा। 9/11 के पहले ऐसा नहीं कि hindustan का कोई आतंकवाद से वास्ता नहीं पड़ा था। 1980 के दशक से hindustan में आतंकवाद एक पॉलिटिकल रियलिटी थी। नाइन्टीज़ में कश्मीर का मुद्दा भी शुरू हुआ पंजाब की घटनाओं के बाद से। तो जब 9/11 की जब घटनाएँ हुई तो hindustan के लोगों को आतंकवाद के घेरे में काफ़ी वक्त बीत चुका था। पिछले 20 सालों में hindustan की राजनीति में आतंकवाद, टेररिज्म को लेके किस तरह से एटीट्यूड्स बदले, किस तरह के कानून आए, इन तमाम चीज़ों पे बात करने के लिए मेरे साथ एक बहुत ही स्पेशल मेहमान हैं कॉमोडोर सी उदय भास्कर जी, जो बहुत जाने माने स्ट्रेटेजिक और सिक्योरिटी एक्सपर्ट्स भी हैं और director of society for policy studies हैं। उदय जी, सबसे पहले तो इस कार्यक्रम में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। खास तौर से स्टूडियो में अभी भी कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक का भय तमाम जगह है, लेकिन फिर भी आपने हिम्मत करके हमारे स्टूडियो में आके हमसे बातचीत करने के लिए जो तैयार हुए उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आ, सबसे पहले तो मैं आपको ले जाना चाहता हूँ सितंबर 2001 में hindustan में क्या इफेक्ट हो रहा था। आपसे बातचीत करने के लिए मैं जिस तरह से तैयारी कर रहा था तो अचानक से मेरी नज़र एक पुराने टेलीविज़न प्रोग्राम पे पड़ गई जिसमें बीजेपी के प्रवक्ता के तौर पर आज के प्रधानमंत्री Narendra Modi थे। तो उनका जो ओपनिंग बयान था कि मैं बहुत खुश हूं कि मीडिया आज Islamic terrorism की बात कर रहा है। जब हम कहते थे तब कहा जाता था कि आपको किसी धर्म को आतंक से नहीं जोड़ना चाहिए। अब आप फाइनली हमारी बात मान रहे हैं। मुझे याद है उन दिनों हम दूरदर्शन के साथ जुड़े हुए थे, आप भी आते थे एक विशिष्ट एक्सपर्ट के तौर पर।
एक तरह से hindustan के काफ़ी हलकों में एक सेंस ऑफ ग्ली था कि अब दुनिया को पता चलेगा आतंक का मतलब क्या होता है। तो अगर हम 20 साल पहले की वो जो सेंस ऑफ, जिसको मैं ग्ली बोलता हूँ कि फाइनली मतलब दुनिया के लोग हमारी पीड़ा को समझेंगे, तो आप उसको कैसे, मतलब सबसे पहले आपके क्या ओपनिंग थॉट्स आते हैं?
अगर हम 9/11 की बात करें और जैसे आपने वर्णन किया है, ऐसा तो नहीं है कि भारत के अंदर जो दहशतगर्दी की हम बात कर रहे हैं या Islamic terrorism की जो आपने जिक्र किया है, इसका शुरुआत 9/11 के साथ नहीं हुआ, उससे पहले भी था।
जी।
और मैं एक विश्लेषक होते हुए कहूँगा कि जब से शीत युद्ध के समय पे जो लहर हमने देखा था ये मुजाहिदीन वाला, और जब सोवियत यूनियन afghanistan से वापस चले गए, तब से आप कह सकते हैं कि 89-90 से धीरे-धीरे भारत के तरफ वही लहर, वही जो दहशतगर्दी का जो प्रभाव था वो भारत के तरफ, खास Jammu and Kashmir उस वक्त जब कॉम्पोजिट स्टेट था, तब से इसकी शुरुआत है।
हम्म। जी। हम्म। जी।
और जहाँ तक ये pakistan का समर्थन मुजाहिदीन और ये इस्लामिक जो फर्वर हम कहते हैं, आइडियोलॉजिकल फर्वर, इसका जड़ या इसका शुरुआत वहाँ से है। पर यह बात सही है कि 9/11 के बाद न्यूयॉर्क के अंदर जो घटना हुआ था, उसके बाद पूरे विश्व के जो राजनीति है, खास लोकतांत्रिक देशों में, इसका एक बहुत बड़ा प्रभाव था, जिससे इस्लाम और इस्लाम के बारे में जो सोच विचार है उसका एक मुख्य धारा बन गया था, जिसमें दहशतगर्दी और इस्लाम में एक प्रकार, प्रकार का मैं कहूँगा लिंकेज जो है वो बनने लगा था।
उस पर हम्म।
ये बात सही है।
जी। 9/11 की घटनाओं का कोई hindustan में और जो उसके बाद जो ग्लोबल वॉर ऑन टेररिज्म जो america ने अपने एलाइज के साथ लॉन्च किया, उससे हम लोगों का कोई खास वास्ता नहीं था। लेकिन उन घटनाओं ने hindustan की राजनीति के ऊपर, hindustan में टेररिज्म को लेके जिस तरह से डिस्कोर्स चल रहा था, जिसकी हैंडलिंग हो रही थी, तो कई अलग-अलग पहलुओं पे उसका मतलब बहुत इम्पैक्ट देखा गया। सबसे पहली जो चीज़ देखी गई थी वो तब सेंस ऑफ एक रियलाइजेशन भी था, और जो पिछले 20 सालों में हमने देखा है कि जो कश्मीर में जो एक तरह से जो एक मिलिटेंसी की जो मूवमेंट चल रही थी उसको बहुत करारा झटका लगा था। और पिछले 20 सालों में ग्लोबल एक्सेप्टेंस, अगर हम कंपेयर करें प्री 9/11 एंड पोस्ट 9/11, तो global acceptance of legitimacy of Kashmir militancy कहीं ज़्यादा थी और उसके बाद धीरे-धीरे ख़त्म हो गई और फाइनली जाके हमको 2019 में देखने को मिला जब भारतीय सरकार ने उतने मूलभूत परिवर्तन किए Jammu and Kashmir के जियोपॉलिटिकल स्टेटस के ऊपर, तो उसको लेके कोई खास विवाद नहीं हुआ, कोई प्रोटेस्ट नहीं हुआ hindustan सरकार के फैसले के खिलाफ, कुछ ज़्यादा आवाज़ें नहीं उठी। ये आपको लगता है कि कश्मीर के जो आंदोलन थे उसको सबसे बड़ा झटका लगा?
बिल्कुल, मैं कहूँगा कि ये बात सही है कि अगर हम 9/11 के बाद इसका जो असर के बारे में अगर समीक्षा करें तो मैं कहूँगा कि कश्मीर का जो मुद्दा है वो बहुत ही प्रभावित हुआ था और इसके दो तीन पहलू हैं।
जी।
सबसे पहले आपको याद होगा कि 9/11 से पहले कश्मीर के बारे में जिस प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय समुदाय में जो बातचीत चलती थी, आपको याद होगा america के एक राजदूत थी रॉबिन राफेल, वो कई बार भारत के अंदर टिप्पणी देती थी, भारत के बाहर टिप्पणी, और कश्मीर जो है america के लिए एक खास हाई प्रायोरिटी बन गया था क्षेत्रीय मामलों में।
जी। जी।
9/11 के बाद america ने किसी प्रकार से कश्मीर का कोई जिक्र नहीं किया है, क्योंकि पूरा ढांचा बदल गया था। पहले जो एक प्रकार का ये एक डोमेस्टिक पॉलिटिकल इशू था, अभी ये दहशतगर्दी के साथ जुड़ गया था। दूसरा मैं कहूँगा कि भारत और pakistan जो कि 9/11 से पहले बार बार america के दृष्टिकोण में, अंतर्राष्ट्रीय दृष्टिकोण में इंडो पाक कहते थे, वो हाइफनेशन खत्म हो गया।
हम्म। बिल्कुल।
तो pakistan अलग, क्योंकि ग्लोबल वॉर ऑन टेरर में pakistan का खास भूमिका था, भारत अलग था।
हम्म।
तो धीरे धीरे मैं कहूँगा डी हाइफनेशन भी हुआ था डिप्लोमेटिक और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे।
जी। हम्म।
तीसरा, ये मेरा व्यक्तिगत राय है, भारत भारत के अंदर जो संवाद है उसमें एक परिवर्तन आया था खास शब्दकोश में, जिसको हम राजनीति के साथ जोड़ सकते हैं।
हम्म।
अर्थात ये कि 9/11 से पहले अगर आप 1990 से देखें, मान लीजिए नरसिम्हा राव साहब जब हमारे प्रधानमंत्री थे, शीत युद्ध के ख़त्म होने के बाद, उस जो समय का अगर आप समीक्षा करें, हम Jammu Kashmir के अंदर जो भी आंदोलन था, जो भी वहाँ पे हरकतें थी, हम इंसर्जेंसी की बात करते थे, मिलिटेंसी की बात करते थे।
जी। हमारी राजनीति में कॉजिटिव फैक्टर्स, पॉलिटिकल इश्यूज, इंदिरा गांधी ने, हाँ।
तो हाँ, ये सब हम कहते थे कि ये डोमेस्टिक है, सब नेशनल है, जो इनकी आइडेंटिटी है, यानी कि ये पूरा जो फ्रेमवर्क, फ्रेम ऑफ रेफरेंस था वो पॉलिटिकल था।
हाँ। जी।
परंतु 9/11 के बाद आप देखिए, चाहे दूरदर्शन हो या रेडियो हो या मीडिया में भी, इंसर्जेंसी मिलिटेंसी का जो शब्द है वो धीरे धीरे सिकुड़ गया और टेररिज्म हो गया, दहशतगर्दी हो गया, टेररिस्ट हो गया है।
हम्म। धीरे धीरे खत्म गया। हाँ। बिल्कुल।
तो इससे मैं कहूँगा कि पूरा जो फ्रेम ऑफ रेफरेंस है ये बहुत एक मैं कहूँगा खास मुद्दा है, हमारे सोच विचार में उसका एक असर होता है। तो अगर आप 9/11 के बाद जो इम्पैक्ट की बात करेंगे, मैं कहूँगा इसका एक सेमेंटिक या शब्दकोश के ऊपर भी एक प्रभाव है, जिससे हमारा सोच और उससे जो राजनीति का जो जिस प्रकार से उसकी व्याख्या होती है, इंटरप्रिटेशन होती है, सब प्रभावित हुए और जिससे जो कहते हैं ना, टेररिज्म गॉट फोरग्राउंडेड हमारे पूरे डिस्कोर्स में, हमारे पूरे संवाद में, और इसकी मुख्य धारा बन गई थी कि किसी ना किसी तरह इसको दबा के रखना है।
हम्म। जी।
और ये केवल भारत में नहीं, आप america को देखिए, ग्लोबल वॉर ऑन टेरर जब से शुरू हुआ था, america के अंदर भी पूरा जो समाज के अंदर जो बदलाव आए थे, एक प्रकार का जो कहते हैं अदरिंग ऑफ द मुस्लिम, ये पश्चिमी यूरोप के देशों में भी हुआ था, पर यह पूरा जो लहर है, जो माहौल है, ये बदलते गया।
जी जी। हम्म हम्म। जी जी।
और पिछले 20 सालों में मैं कहूँगा कि ये एक बहुत बड़ा परिवर्तन हुआ है समाज के अंदर।
हम्म आप जो डिस्कोर्स की बात कर रहे हैं, सडनली 9/11 के बाद से, सितंबर 11 की घटनाओं के बाद से इमीडिएटली जो आप शीतलहर की बात कर रहे थे, उसके बाद एक बहुत ही, चूंकि आप उस एरिया के एक्सपर्ट रहे हैं, बहुत बड़े विश्लेषक रहे हैं, तो सैमुअल हंटिंगटन की थियरी थी क्लैश ऑफ सिविलाइजेशंस, जो एक तरह से गलत माना गया था नाइन्टीज़ के कोर्स में, सडनली हमारे टेबल के ऊपर दोबारा आके प्रकट हुआ कि क्लैश ऑफ सिविलाइजेशंस में जो थ्योरी, जो पोस्टुलेशंस दिए गए थे, वो कोई गलत नहीं थे, सही है, सही थे।
हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
तो आपको क्या लगता है कि वो जो अदरिंग की जो बात कर रहे हैं हमने, मतलब hindustan के पॉपुलर बॉलीवुड सिनेमा भी माय नेम इज़ खान जैसी फिल्में भी देखी हैं, hindustan के सांस्कृतिक राष्ट्रवाद में किस तरह से एक तरह से मेजॉरिटेरियन फ्लेवर आया है, ये भी हमको देखने को मिलता है, उसके लिए सपोर्ट किस तरह से बढ़ा है वो भी हमने देखने को मिला है।
बिल्कुल।
लेकिन एक बहुत मज़ेदार बात जिस पे आपने कहा कि india और pakistan का जो एक हाइफन होता था वो डी हाइफनेट हो गया। अगर हम रिक्रिएट करें कि सितंबर 11 के घटनाओं के पहले आगरा समिट की कोशिश की गई वाजपेयी जी द्वारा, और उसके तुरंत बाद कुछ ही महीनों के बाद पार्लियामेंट पे अटैक होता है, और फिर 2002 में जो सबसे बड़ी जो कोल्ड वेव, जो मतलब कोल्ड वॉर किस्म की सिचुएशन जो hindustan में रही, जब मतलब बहुत इंटरनेशनल लोग बोलते थे कि सब इंडियन सब कॉन्टिनेंट दुनिया के सबसे डेंजरस जगहों में से एक है। तो hindustan और pakistan का जो रिश्ता था जिस फ्रेमवर्क में 2011 के पहले देखा जा रहा था, तब से लेकर अब तक क्या मूल बदलाव आया है?
सब अगर हम 2001 से देखें, हम 20 साल की बात कर रहे हैं, और शायद जो सबसे बड़ा परिवर्तन ये आया है कि जब जनरल मुशर्रफ pakistan के अंदर वो सत्ते में थे, उनका जो मैं कहूँगा कि afghanistan का सिचुएशन की जो हैंडलिंग थी, क्योंकि जिस प्रकार से pakistan ने एक प्रकार की डुप्लिसिटी या दुगलापन का जो नीति उन्होंने अपनाया है, एक तरफ से वो बार बार कह रहे थे कि वो america को समर्थन दे रहे हैं ये दहशतगर्दी के जंग में, पर साथ साथ वो वही गुटों को समर्थन भी दे रहे थे और उनमें से कई सारे ऐसे गुट थे जो कि भारत के खिलाफ उन्होंने पहले भी अपना बंदूक उठाया था।
हम्म जी। जी। हम्म। हम्म। जी। समर्थन भी दे रहे थे। जी।
तो pakistan के अंदर मैं कहूँगा कि जो भी मुशर्रफ साहब ने यहाँ कहा, चाहे आगरा के समिट पे हो या उसके बाद भी, 2007 में उनका एक प्रकार सा ख़त्म हो गया था, पर वो 4-5 साल में उन्होंने एक प्रकार का ये डीप स्टेट जो हम कहते हैं वो काफ़ी उसको बढ़ोतरी मिला था, क्योंकि चाहे वो इस्लाम के साथ जो जुड़े हुए मुल्ला या क्लेरिक्स की हम बात करते हैं या मदरसों की बात करते हैं या बाहर से जो समर्थन मिल रहा था america और बाकी पश्चिमी देशों से afghanistan के जंग के बारे में, और बहुत तुरंत आपको याद होगा कि america जो है afghanistan का क्षेत्र छोड़ के इराक पहुंच गए थे, पर पूरा जो उथल था उसमें मैं कहूँगा कि धीरे धीरे भारत के अंदर वो पहला जो डेकेड था 2001 से लेके मान लीजिए 2011 तक,
बिल्कुल। हम्म। हम्म उनको बहुत समर्थन किया गया था। जी। ग्यारह तक। प्री ओसामा के, जब तक ओसामा जिंदा थे।
बिल्कुल, और उसके बाद जबकि वहाँ पे america के अंदर जो राष्ट्रपति बराक ओबामा भी, भी आए थे, हम इसको दो अलग अलग मैं कहूँगा कि सेगमेंट में देख सकते हैं।
फेजेस में देखने थे हाँ।
और मुशर्रफ साहब का भी एक बहुत बड़ा भूमिका था pakistan के अंदर, और उसके बाद pakistan के जो अंदरूनी ढांचा है, जो भी मुशर्रफ साहब ने एक प्रकार का वो लिबरल तरीके से इस्लाम का वर्णन करने की जो उन्होंने कोशिश किया था, वो पूरा मैं कहूँगा कि उसका एक यू टर्न हो गया था। और 2011 के बाद मैं इसको सिंप्लीफाई कर रहा हूँ, पर pakistan के अंदर ये जो कट्टरपंथी है समाज के अंदर, फौज के अंदर, और पूरा जो इनकी ओरिएंटेशन थी वो बहुत ही खास तरीके से बदल गया। और उसी के बाद आप अगर आप इसको लिंक करेंगे, afghanistan के अंदर जो गुट हैं, चाहे हक्कानी हो, उनको जो समर्थन मिल रहा था, या pakistan और afghanistan के बीच में ये जो दहशतगर्दी का लहर है, इसका प्रभाव भारत के ऊपर ज़रूर हुआ था, मैं कहूँगा जो नॉन लीनियर तरीके से जिसको कहते हैं।
जी। जी।
और इसलिए अगर आप भारत का जो टेररिज्म या दहशतगर्दी का जो अनुभव रहा है तो उसका समीक्षा करेंगे तो कुल मिला के जहाँ तक मुझे याद है 2001 सितंबर के बाद 2020 का अगर आप पूरा समय देखें तो करीब 90 दहशतगर्दी के जो इंसिडेंट्स हैं वो अंतर्राष्ट्रीय जो एक लिस्ट होता है उसमें शामिल शामिल किया जाता है, और उसमें से करीब 20-24 जो फीसदी इंसिडेंट्स हैं, घटनाएँ हैं, वो या जम्मू कश्मीर या जो ये इस्लामिक विचारधारा या रेडिकलिज्म की जो हम बात करते हैं उसके साथ कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है।
हम्म। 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 जो जो टाइमलाइन जिसको हम लोग बोलते हैं। जी जी।
और इसमें आपको याद होगा मुंबई 2008 में जो हुआ था 26/11, वो तो सबसे आ, लोगों को याद है, हाथ था वगैरह।
जी। उसमें तो खैर pakistan का हाथ इन्वॉल्वमेंट काफ़ी अच्छी तरह से एस्टैब्लिश्ड है।
और उसी समय आगे पीछे आप देखिए मुंबई के अंदर भी वो जो ट्रेन वाला हुआ था घटना, फिर दिल्ली के अंदर जो हुआ था, और हाल में पुलवामा, उरी, यानी कि जो दहशतगर्दी का जो प्रभाव है, भारत काफ़ी पीड़ित हुआ है।
जी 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 जी। जी। हम्म।
और अभी तक हमको शायद पूरा अंदाज़ा नहीं है कि अगर हम आइडियोलॉजी की बात करें वो कहाँ तक फैला हुआ है, क्योंकि कई बार हमारे जो इंटेलिजेंस एजेंसीज का एक असेसमेंट है कि स्लीपर सेल्स जो हैं कई सारे भारत के अंदर हैं।
लेकिन एक सव, एक सवाल उठता है इसमें कि hindustan की पिछले 20 सालों में मतलब प्रोसेस तो काफ़ी पहले से चल रही थी, 80 के दशक से चल रही थी, क्योंकि ये जो सेंस ऑफ एलियनेशन है hindustan में, हमारा आतंकवाद के अलावा एक मेजर जो पॉलिटिकल जो मुद्दा है वो है रिलीजियस माइनॉरिटीज़ की इनसिक्योरिटी का, बढ़ती हुई इनसिक्योरिटी का एक मुद्दा रहा है जो पिछले 20 सालों में 2001 और 2021 में कहीं ज़्यादा मैग्न कई उसमें मैग्नीट्यूड उसका बहुत बड़ा है। तो एक पॉजिटिव फैक्टर तो ये भी है कि जो स्लीपर सेल्स की बात हो रहे थे, लोकल सपोर्ट मिलने के पीछे ये भी एक मूल कारण है। आतंकवाद hindustan में सिर्फ इसी फ्रेमवर्क में हम नहीं देख सकते, और भी इश्यूज हैं। नॉर्थ ईस्ट का पूरा इशू है, लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म जिसको भारतीय सरकार बोलती है, उसके पीछे भी सोशल एक्सप्लॉयटेशन का एक बहुत डिकेडल बेसिस है।
एक्सट्रीमिज्म भी है, बिल्कुल।
तो तमाम चीज़ों की जिसको हम बोलते हैं कि पॉजिटिव फैक्टर्स बहुत हैं, तो उन पॉजिटिव फैक्टर्स को एड्रेस करने के लिए भारत सर के अलग-अलग सरकारें रही हैं, बिल्कुल फंडामेंटली अपोज्ड इन 20 सालों में। 2004 से लेकर 10 साल यूपीए की सरकार थी जिनका अप्रोच कई मुद्दों पे बिल्कुल फ़र्क था, और वाजपेयी जी की सरकार पहले 2001 से लेकर 2004 और 2014 से लेकर 2021 अब तक ये सरकार का तो बिल्कुल एट जो पॉलिटिकल अप्रोच है वो काफ़ी हद तक अगर हम कहें तो उसी शायद विचारों से मोटिवेट होता है जिन विचारों से वेस्टर्न नेशंस इमीडिएटली 2001 के बाद मोटिवेट होते थे। पॉलिटिक्स ऑफ अदरिंग की जो बात के तरफ आप इशारा किया, तो hindustan में जो टेररिज्म पे डोमेस्टिक पॉलिटिक्स का क्या आपको असर देखने को मिला है इन 20 सालों में?
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। काफ़ी है साहब, इसमें कोई शक नहीं है कि अगर आप ये 20 साल का समीक्षा करेंगे तो मैं कहूँगा कि डोमेस्टिक पॉलिटिक्स जो है एक इसकी आप इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं कि ये एक प्रकार से इसका उपयोग भी हुआ है, यानी कि अगर हम बीजेपी की बात करें, जिस प्रकार से उनको अभी इलेक्टोरल विक्ट्री मिला है, एक उनका प्लैंक ये ज़रूर रहा है कि ये भय पैदा करने के लिए कि अगर आप इस दहशतगर्दी का जो लहर है उसको दबा के नहीं रखेंगे तो तरह तरह का भारत के अंदर जो है इंस्टेबिलिटी या इनसिक्योरिटी पैदा हो सकता है।
जी। जी। जी।
इसलिए गुजरात के बाद मैं खास कहूँगा 2002 के बाद काफ़ी पॉलिटिक्स के अंदर अंतर हुआ है।
जी।
तो एक आपका बुक मार्क है बाबरी मस्जिद, उसके बाद गुजरात।
जी, बिल्कुल। जी। जी।
और एक सिक्योरिटी एनालिस्ट होते हुए मैं कहूँगा कि इसका काफ़ी कॉम्प्लेक्स तरीके से भारत की जो डोमेस्टिक पॉलिटिकल एनवायरनमेंट है वो प्रभावित ज़रूर हुआ है। और ख़ास मैं कहूँगा कि जो पॉजिटिव फैक्टर्स की जो आपने बात की है पहले, एक मैं बहुत यानी कि दुख के साथ कहूँगा कि भारत के अंदर जो इंस्टीट्यूशनल इंटेग्रिटी है, यानी कि जो सांस्थानिक ईमानदारी है हर एक संस्थान का, वो काफ़ी मैं कहूँगा कि उसके ऊपर काफ़ी, या जैसे आपने कहा अंडरमाइन हुआ है, डाइल्यूट हुआ है।
वो बहुत अंडरमाइन हुई है।
और ये हर एक संस्थान, केवल एक नहीं।
जी।
अभी दहशतगर्दी की अगर आप बात करें, जैसे मैंने कहा कि नब्बे के आसपास आपके जो घटनाएं हैं 2001 के बाद, आप अगर इन्वेस्टिगेशन और वर्डिक्ट की बात कहें कि क्लोजर कहाँ हुआ है, मुश्किल से चार पांच है, बाकी सब अभी भी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है।
जी। जी। जी।
और मैं ये सांस्थानिक ईमानदारी या इंस्टीट्यूशनल इंटेग्रिटी के बारे में इसलिए मैं इसको रेखांकित कर रहा हूँ क्योंकि आप देखिए पिछले चार पाँच साल में, मान लीजिए पुलवामा उरी की आप बात करें, आपको याद होगा वो डीएसपी साहब देवेंद्र सिंह और उनके ऊपर किस प्रकार के आरोप लगाए गए थे, क्या-क्या सवाल उठाए गए थे।
हम्म। जी जी जी। बिल्कुल।
तो ये जो मैं कहूँगा कि डाइल्यूशन ऑफ इंटेग्रिटी और एफिशिएंसी, चाहे वो इन्वेस्टिगेशन पुलिस के बारे में आप कहें या जुडिशल जो प्रोसेस है, और किसी भी केस को उस प्रकार का क्लोजर नहीं होता है।
जी। हम्म।
और आम नागरिक के मन में, खास अगर आप उस वल्नरेबल जो डेमोग्राफी के हैं, चाहे आप जाति के बारे में कहें या आर्थिक परिस्थितियों की वजह से कहें या धर्म के बारे में कहें, एक क्रॉस सेक्शन है जो अपने आप को बहुत ही वल्नरेबल यानी कि समझते हैं और उसके ऊपर हुकूमत का हाथ काफ़ी भारी पड़ता है, तो उनके अंदर ये भय अभी पैदा हुआ है।
हम्म। जी। जी।
और ये कई बार ये सवाल उठाए गए हैं कि स्टेट की जो इंटेग्रिटी है, चाहे वो पॉलिटिकल प्रोसेस हो या जुडिशल या इन्वेस्टिगेटिव या पुलिस लोअर लेवल्स पे, वो उस प्रकार का नहीं है जो होना चाहिए किसी भी लोकतांत्रिक देश के लिए। और उससे ये पता नहीं मैं कैसे समझाऊं कि हर एक समाज का एक ओजोन लेयर होता है। जैसे हम कहते हैं कि सूरज का धूप उसको बचाने के लिए ओजोन लेयर होता है।
जी जी। हम्म।
अगर वो ओजोन लेयर के अंदर छेद हो जाता है तो वो बहुत ही नकारात्मक होता है।
बिल्कुल।
तो मुझे लगता है कि भारत के अंदर ये जो सोसाइटल ओजोन लेयर है, जिसमें हर एक का अपना अपना एक एक दायित्व है, एक ज़िम्मेदारी है, चाहे आप नागरिक हो या पुलिस के ऑफिशियल हो या ब्यूरोक्रेट हो या आप जुडिशरी में हो या पॉलिटिशियन, जो भी आपका जो समाज के अंदर जो आपका रोल है, वो हर एक प्रकार से मैं कहूँगा कि उसमें एक लोअरिंग हो गया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम सिकुड़ गए हैं अपने ही अंदाज़ों में, और ये एक लोकतांत्रिक मैं कहूँगा लहर के लिए इसमें कोई शोभा नहीं है।
जी। आपने कहा था कि मतलब इंस्टीट्यूशनल इंटीग्रिटी की बात कर रहे थे, इन्वेस्टिगेशंस अभी भी ओपन है। हम एक और चीज़ को देखे हैं कि जब 10 सालों में 2004 से लेके 2014 के बीच में से जो इंसिडेंट्स हुए थे, जैसे कि बहुत फेमसली समझौता एक्सप्रेस वाला जो केस आता है उसके बारे में, तो उसमें इन्वेस्टिगेशन एक दिशा में जा रही थी। सरकार बदल गई तो बोला गया कि ये दिशा बिल्कुल गलत थी, ये पॉलिटिकल वेंडेटा था, तो वो दिशा बदल के उसको पूरी तरह से विड्रॉ कर लिया जाता है और दूसरे दिशा में या तो जाते नहीं हैं और जाते हैं तो इस पर्पस से जाते हैं कि hindustan में आतंक का जो रिश्ता है वो सिर्फ एक खास धर्म और उस धर्म को फॉलो करने वाली जो कौम है वो उसके लिए उनका दायित्व है। ये एक चीज़ देखने को मिलता है। तो इससे एक सिक्योरिटी एक्सपर्ट के तौर पे क्या आतंक के मतलब जो हम कहते हैं कि टेररिज्म का जो सस्टेनिंग बेस है, इसको क्या मजबूती मिलती है?
अगर इस प्रकार का पॉलिटिकल अगर अप्रोच होगा तो मैं कहूँगा कि ये ज़रूर उसी दिशा में जाएगा।
जी। जी।
परंतु आपने कहा था और बार बार हमको ये याद रखना है कि भारत के अंदर अगर हम टेररिज्म या इंसर्जेंसी या इंटरनल सिक्योरिटी की अगर बात करें, वो केवल Islamic terrorism नहीं है।
बिल्कुल। जी बिल्कुल।
तीन अलग अलग इसके वर्ग हैं। शुरुआत तो आपको मालूम होगा कि india के नॉर्थ ईस्ट में जो इंसर्जेंसीज हुए थे उसको कई साल, 15-20 साल अभी भी वो पूरा ख़त्म नहीं हुआ है।
बिल्कुल।
और हुकूमत ने एक कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी के साथ हमने उसको एक पॉलिटिकल दायरे के अंदर लाए थे।
बिल्कुल।
नागा का एग्जाम्पल सबसे मशहूर है।
जी।
आपको याद होगा उस वक्त कई सारे नागा के जो लीडर्स थे वो अंडरग्राउंड चले गए थे, भारत के बाहर चले गए थे।
हम्म। बिल्कुल।
पर पंडित नेहरू के ज़माने से लेके उसके बाद जितने भी भारत के प्रधानमंत्री आए हैं, उन्होंने यह पॉलिटिकल प्रोसेस को जारी रखते हुए उनको ओवरग्राउंड लाके उन्हीं नेताओं को मुख्यमंत्री भी बना दिया, मुख्यमंत्री भी बन गए।
उन्हीं से बात करके उनको मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में, हाँ, मे, मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में मिजोरम में भी यही हुआ था।
तो ये एक पूरा उदाहरण है, बिल्कुल नॉर्थ ईस्ट का, और जो भी हमने उसको पॉलिटिकल प्रोसेस, बिल्कुल बिल्कुल
जी हाँ, लेकिन अभी भी इशू लिंगर कर रहा है। नागालैंड का अभी भी इशू अनरिजॉल्व्ड है।
बिल्कुल, पर वो कॉम्प्लेक्स भी है क्योंकि जैसे हमने देखा हाल में म्यांमार के साथ जो हुआ था, काफ़ी लोग हमारे मारे भी गए थे।
हाँ। जी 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 जी।
वो एक है। दूसरा है हमारा सेंट्रल india में, जैसे आपने कहा लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म, उसके भारत के लिए वो भी एक बहुत बड़ा चुनौती है।
बिल्कुल।
पर जैसे हमारे मशहूर एडिटर साहब जॉर्ज वर्गीस साहब कहते थे, इसमें पूरी जिम्मेदारी हुकूमत की है कि हमने अपने पूरे ट्राइबल्स के साथ जो हमारी जिम्मेदारी थी स्टेट की, एब्डिकेशन हो गया है, बिल्कुल बिल्कुल नहीं माना गया है।
बिल्कुल। कभी उनका उनका हक माना ही नहीं इस ज़मीन पे।
और ये मैं कहूँगा कि पूरे भारत के नागरिकों को इसके बारे में सोच विचार करना चाहिए कि India has let down its tribal population, there is no doubt about this.
right.
और तीसरा है ये जो स्टेट स्पॉन्सर्ड टेररिज्म जो हम pakistan के साथ जोड़ते हैं, पर वो भी पिछले 20-25 साल में काफ़ी उसमें बदलाव आया है।
हम्म।
और अभी हमारा जो पॉलिटिकल या राजनीतिक माहौल ऐसा है कि हम उसी को ज़्यादा अहमियत दे रहे हैं, उसको आगे बढ़ोतरी दे रहे हैं। और ये मैं कहूँगा कि भारत एक, ये मैं विश्लेषक, सुरक्षा के विश्लेषक के दृष्टिकोण से कह रहा हूँ कि इसमें भारत को काफ़ी भारी पड़ सकता है, क्योंकि डेमोक्रेटिक देश में अगर आप रूल ऑफ लॉ और जो हमारे नियम हैं उनकी अगर हम मर्यादा नहीं करेंगे तो वही होगा कि मान लीजिए, मैं इसको अगर मुझे समय देंगे, मैक्स वेबर कहता था that the state has monopoly of legitimate violence.
जी जी। हम्म। बिल्कुल। Right.
उसी से आपका इंटरनल सिक्योरिटी का वो प्रथम स्तंभ है।
बिल्कुल।
अगर स्टेट इस लेजिटिमेसी को हटा के हम एनकाउंटर जैसे वायलेंस को बढ़ोतरी देंगे तो वो आपका इंटरनल सिक्योरिटी ढांचे के लिए बहुत ही मैं कहूँगा कि नकारात्मक होगा।
बिल्कुल। उसको नॉर्मल माना जाता है आज के।
और हमको इसके बारे में काफ़ी गंभीरता से सोचना चाहिए हमारे संसद में, संसद के बाहर और हमारे यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में, हमारे नागरिकों को इसके बारे में सोच विचार करना चाहिए।
हम्म। जी। एक चीज़ जो देखा जाता है जिसके बारे में काफ़ी लोगों ने टिप्पणी भी की है, हम जैसे पत्रकारों ने भी इसको अलग-अलग तरीके से हमारी जो एरिया ऑफ स्पेशलाइजेशन है उसमें लिखते हुए पॉइंट आउट किया है। 9/11 ने स्टेट को, इंडियन स्टेट को, इरिस्पेक्टिव ऑफ पॉलिटिकल पार्टी को बहुत मौका दिया अपने आप को मजबूत करने का और बहुत सीरीज ऑफ ड्रेकोनियन लॉज लाने का। मैं जल्दी से आपको रिक्रिएट करके याद दिलाता हूँ। सितंबर 2001 के तुरंत बाद पोटो पास होता है, ऑर्डिनेंस आता है, प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म ऑर्डिनेंस। उसके बाद 2002 में ऑपोजिशन के बावजूद वो लॉ बन जाता है। यूपीए की सरकार आती है, उसमें टेररिज्म के इशू को लेके काफ़ी हैंडलिंग को लेके उस चुनाव में प्ले आउट किया गया था, तो वो आके उस कानून को रिपील तो कर देती हैं, पोटा को रिपील तो कर देती है, लेकिन उसी साल 2004 में यूएपीए जो कांग्रेस की सरकार 1967 में पहली बार लेके आई थी और जिसको लगातार बीच-बीच में अलग-अलग कांग्रेस की सरकारों ने उसको और स्ट्रेंथन किया था, अमेंडमेंट लाके दोबारा से लाती है और लगभग उतना ही एमुनेशन देती है यूएपीए को जो पोटा में होता था।
उसके बाद यूएपीए ने उसके और अमेंडमेंट्स किए 2008 में किए 2012 में किए। उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए फ़िलहाल जो अभी सरकार है उसने 2019 में और उसको मजबूत किया और अभी आम नागरिक को भी टेररिस्ट डिक्लेयर किया जा सकता है। और पिछले दो सालों में हम देख रहे हैं कि शायद प्रिवेंटिव अरेस्ट के तौर पे जितना ज़्यादा एक तरह से एपिडेमिक फैला है कि किसी को भी टेररिस्ट घोषित करके उनको अरेस्ट कर लिया जाता है और बेल की कोई गुंजाइश नहीं है। तो क्या 9/11 ने इंडियन स्टेट को इरिस्पेक्टिव ऑफ पॉलिटिकल पावर शायद उस सरकार ने ज़्यादा इस्तेमाल किया हो जिसकी आइडियोलॉजिकल पर्पस भी रहा हो, आ, लेकिन at the end of it the Indian state has only bolstered itself and crushed democracy.
The short answer is yes. Yes to the increased, I would say, power that the state has accorded unto itself. और ख़ास जिस प्रकार से अभी सर्वेलेंस स्टेट बन गया है, ये 9/11 के बाद पूरे विश्व में हर एक लोकतांत्रिक देश में, जैसे उदाहरण के लिए जो एयरपोर्ट सिक्योरिटी है, आप देखिए 9/11 के बाद वो कितना उसके अंदर आपने लेयर आफ्टर लेयर जो सिक्योरिटी के प्रोटोकॉल बना दिए, वो 2001-2 की हम बात कर रहे हैं।
जी। जी। जी।
अभी अगर आप 2020-21 की बात कर रहे हैं, आप पेगासस का उदाहरण लीजिए।
जी।
पेगासस केवल भारत में नहीं, पूरे विश्व में अगर आप स्नोडेन वगैरह का आप टिप्पणी देखेंगे, ये टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हुए सारे अथॉरिटेरियन देश की तो बात छोड़ ही दीजिए, चाहे वो चीन हो या रूस हो, उनका तो अलग ही ढांचा है।
हम्म।
पर अभी तक हमारा आशा यही था कि लोकतांत्रिक देश जो हैं वो इंडिविजुअल फ्रीडम और लिबर्टी को वो दायरे में उसको वो सुरक्षित रखेंगे और उसको एक प्रकार सा वो उसको संभालेंगे सही प्रकार से, क्योंकि हर एक पॉलिटिशियन भी अंत में यह नागरिक ही है, वो इलेक्टोरल साइकिल के माध्यम से वो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव बन जाते हैं।
हम्म। जी जी।
वरना अगर हर एक लोकतांत्रिक देश के अंदर आप समीक्षा करेंगे, मैं कहूँगा ये टेक्नोलॉजी का प्रयोग करते हुए और ये जो भय पैदा करते, अदरिंग जो कि जिसकी हमने बात की है, ये सर्वेलेंस जो है वो बहुत बढ़ गया है।
हम्म।
और साथ-साथ ये जो कानून को उन्होंने इस प्रकार से उसको ट्वीक किया है या उसमें ऐसे बदलाव लाया है कि नागरिक के पास जो जो स्पेस है वो बहुत ही कम हो गया है अभी। और आपको हिचक हिचक के देखना है कि क्या बोल सकते हैं क्या नहीं बोल सकते हैं। आपको याद होगा अभी सोशल मीडिया पे कहा गया है कि अगर आप मैसेज को फॉरवर्ड भी करेंगे तो आप एंटी नेशनल माने जाएंगे।
जी जी।
तो इस प्रकार के जो हैं ये सही है कानून के मुताबिक या नहीं कोई नहीं कह सकता है, पर आप वो एक प्रकार का जो है ना परसेप्शन जो है आप बना देते हैं।
जी। जी।
और उससे मैं कहूँगा कि ये सब पोस्ट 9/11 का सोशो कल्चरल जो इम्पैक्ट हुआ है ये बहुत कॉम्प्लेक्स भी है, बहुत ही मैं कहूँगा कि ये जटिल के अलावा इसमें कई सारे मैं कहूँगा कि चिंताजनक इसके कुछ पहलू हैं जिसके बारे में हमको सोच विचार करना चाहिए।
जी। चलिए, आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, क्योंकि आपने बहुत ही ठीक है, बात पेसिमिज्म के एंड पे आके ख़त्म होती है, लेकिन आपने वही सेंस को आर्टिकुलेट किया जो सेंस बहुतों को लगता है कि थोड़ी घुटन की महसूस अब थोड़ी ज़्यादा होती है पिछले 20 सालों में। आ, आज के कार्यक्रम में इतना ही। एक सेंस ऑफ क्लोजर ज़रूर हो रहा है 20 साल बाद america के afghanistan के विड्रॉवल से, लेकिन hindustan में 9/11 ke bees saal baad कोई सेंस ऑफ क्लोजर नहीं लग रहा है। आतंकवाद को लेके जिस तरह से स्टेट मजबूत होती रही है, जिस तरह से उदय भास्कर साहब हमें बताए कि एक डेमोक्रेटिक प्रोसेस में थोड़ा सा घुटन महसूस हो रही है। आज के लिए इतना ही काफ़ी। धन्यवाद ये कार्यक्रम देखने के लिए।